स्ट्रीट dogs के बारे में बात करें तो हिंदुस्तान के अंदर जो हमारी स्ट्रीट dogs हैं या हमारे देसी कुत्ते हैं, उसकी अनगिनत प्रजातियां हैं, अनगिनत नस्लें हैं। हमें इनकी क्यों ज़रूरत है, ये क्यों इम्पोर्टेंट हैं, ये सवाल बहुत लोग नहीं पूछते हैं। हम इन्हें निगलेक्ट करते हैं क्योंकि ये आवारा है या क्योंकि ये ये एकदम बहुत ज़्यादा बहुतायत में मिलते हैं, शायद हम इनकी कदर नहीं करते। पर आप लोगों को जान के हैरानी होगी कि स्ट्रीट dog, जो इंडियन स्ट्रीट dogs हैं, ये वर्ल्ड में एक बहुत ही हार्डी जो ब्रीड है उसके तौर पे जाने जाते हैं। ये कई तरह के टेम्परेचर हैं, वेरिएशंस हैं, सीजनल वेरिएशंस हैं और क्लाइमेटिक जो चैलेंजेस हैं उनको झेल के भी ये लोग जीवित रहते हैं। ये इनके बारे में एक बहुत बड़ा जो है फैक्ट है जिस जो इनको स्पेशल बनाते हैं। दुनिया में खाली दुनिया जो बनी है वो खाली मानवों के लिए नहीं है, इसमें हर एक जीव जंतु के लिए एक स्थान है, एक सीमा, समय सीमा, लाइफ स्पैन जिसको कहते हैं, वो निर्धारित है। उनका बिहेवियर जो है वो निर्धारित है, उनका एक सोशल सर्कल है, उनका एक सोशल बिहेवियर है, उनका रिप्रोडक्शन जो है उसका एक साइकिल है जो नेचर ने डिसाइड किया है। हम लोग अगर सोचें कि मानव सबसे ऊपर है और बाकी जीव जंतुओं की जो लाइफ है या उनके जो प्राण हैं वो उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, ये बहुत गलत होगा। कोएग्जिस्टेंस जो है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो शायद हम लोग भूल गए हैं। सबके साथ सतत विकास, सस्टेनेबिलिटी और लोगों के साथ, बाकी जीवों के साथ हमें कैसे रहना है। मुझे कहने में कोई संकोच नहीं कि हम लोग अगली छठी जो वो है त्रासदी उसके करीब हैं जो धरती पर अब तक हुई हैं, एक्सटिंक्शंस हुई हैं, मास एक्सटिंक्शंस, तो हम लोग जो छठी होगी वो मानव की खुद की तरफ से ही वो इंस्टिगेट करी गई है, हमने ही उस, हम ही उसके कारण बनेंगे। हमारे अनसस्टेनेबल वेज जो हैं काम करने के, वो इस सब में कहीं ना कहीं कारण बनेंगे। तो हमें इन dogs के बारे में जो हम अगर बता रहा था, dogs जो हैं इनका जीन्स जो है, इनकी ब्रीड जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारी जो बहुत इंपॉर्टेंट ब्रीड्स जो हैं वो इनके जेनेटिक बेस के बिना अधूरी हैं, नहीं बन पाती हैं। इन फ्यूचर भी अगर हमें बहुत अच्छी dog ब्रीड्स चाहिए होंगी तो उनका जो बेसिक मेकअप, जेनेटिक मेकअप है या उनका जो बेस है वो ये देसी ब्रीड्स ही बनेंगी, क्योंकि इनका जो नेचुरल हार्डीनेस है वो बहुत महंगी ब्रीड्स में नहीं होता।
दूसरा पॉइंट, ये हमें क्यों ज़रूरी है, शहरों में इनका होना हमारे लिए क्यों फ़ायदेमंद है? ये नेचुरल क्लीनर्स का काम करते हैं। सिटीज़ के अंदर जो कचरा पाया जाता है, जिसको हम लोग हिंदुस्तान के अंदर तो हम लोग अपने कचरे को गीला और सूखा अलग अलग तरह से डिस्ट्रीब्यूट नहीं करते हैं। यहाँ पे ऐसे डस्टबिन हमें बहुत कम दिखते हैं। आपको बहुत बड़े गार्बेज हीप्स में या ढेरों पे सड़ता हुआ मांस मिल जाएगा और उन सबको ये जो स्ट्रीट dogs हैं यही क्लीन करते हैं, यही कंज्यूम करते हैं और हमारी सिटीज़ साफ़ रहती हैं। अब बात आती है इनकी पॉपुलेशन के ऊपर। लोगों के बीच में बहुत बहुत धारणाएं हैं कि इनकी पॉपुलेशन ज़्यादा है या इनकी पॉपुलेशन कम है या ख़त्म हो रही है। ये नेचुरली ब्रीड करते हैं और नेचुरली ही इनकी जो है इनकी सिलेक्शन नेचुरली होती है और ये लोग जो बेस्ट जीन्स हैं वही आगे कंटिन्यू करते हैं, वही बचते हैं। बहुत सारी बीमारियां हैं, पार्वो है, सीडी है, कैनाइन डिस्टेम्पर है, रेबीज़ है, ऐसी कई सारी बीमारियां हैं जिनकी वजह से जो कमज़ोर पप्स या कमज़ोर नस्लें होती हैं या इनके इंडिविजुअल्स होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। तो आगे चल के ऐसा नहीं है कि सात बच्चे पैदा हुए हैं तो सातों सात बड़े होंगे, उनमें से तीन, चार, दो, आधे फिफ्टी परसेंट चांसेस होते हैं कि वो बचेंगे। तो जो जो कुत्ते जो बड़े हुए दिखते हैं आपको स्ट्रीट्स के अंदर, वो बहुत कुछ झेल के बड़े होते हैं और उनके जीन्स जो हैं उनको इस काबिल बनाते हैं कि वो इस सबको झेल पाएँ। और इन सब कारणों को जानने के बाद मुझे लगता है कि आप लोग किसी स्ट्रीट dog को पत्थर मारने की बजाय दस बार सोचोगे, उसको शायद आप भोजन दोगे, उसको एक चांस दोगे ताकि वो सरवाइव कर पाए। और अपने बच्चों को भी ये सिखाइए कि जानवरों से प्यार करें, इन dogs को प्यार करें। ये नफ़रत के नहीं, ये आपके प्यार के काबिल हैं और प्यार, आपका प्यार जो है वो इस स्पीशी को, इस ब्रीड को सरवाइव करने में बहुत हद तक मदद करेगा। मेरा नाम Sunal Kumar Roamin, मैं मिलता हूं आपको किसी और वीडियो में।